मा होने का सबसे पहला एहसास गर्ववती महसूस करती है जब वहाँ पहली बार अपने गर्वस्त शिशु की मूमेंट या उसकी किक का अनभव करती है संजीवन गर्वसंसकार यहां चैनल सब्सक्राइब करें बेल आइकन पर क्लिक करें तथा लाइक और शेर करें नमस्कार मैं डॉक्टर संजीवनी सी तल्टों से संजीवन गर्वसंसकार के इस योटूब टेलन में आप सभी का स्वागत करती हूं जी हाँ हर माता इस पल का इंतजार करती है कि कब मेरा शिशु कीक करेगा लेकिन क्या आप जानती है कि शिशु की हर कीक कुछ कहती है बस मा को इसे समझना होता है तो पहले समझते हैं आपका गर्भस्त शिशु किक मारना यानि लाथ मारना या आप उसे मुवमेंट भी कह सकती है कब शुरू करता है यदि आपकी पहली प्रेगनसी है आप पहली बार मा बनने जा रही है तो आपको गर्भावस्ता के 25 वे सत्था तक कोई भी मुवमेंट मै मैसुस हो सकती है और यदि आपकी सेकंड प्रेगनसी है तो प्रेगनसी के 16 सब्था से 25 सब्था के बीच आप शिशु की मुवमेंट पहली बार फिल कर सकती है कुछ मैलाव को 13 सब्था के शुरूवात में भी शिशु की हलचल मैसुस होने लगती है अब जानते हैं कैसे सम समझ में नहीं आता है गरभावस्ता की शुरुवात में आपको पेट में मानों तितलिया उड़ने जैसी फिलिंग होती है और फिर जैसे जैसे शिशु बढ़ने लगता है तो साथवे मैने में शिशु की मुवमेंट अच्छे से फील होती है साथवे मैने में पहले से जरूर देखे अब देखते हैं गरभ में शिशु कब और क्यूं किक करता है क्यों लात मारता है या मू करता है किक करने से वहां क्या संकीत देता है पहला शिशु का स्वस्त होना जी हां शिशु जब गरभ में किक करता है तो यहां सबसे बड़ा संकेत है कि वहां स्वस्त ह मानों वहाँ कीक करके आपको इस बात का एहसास कराता है कि वहाँ खुश है और अच्छे से ग्रो हो रहा है इसलिए अगर बच्चा कीक मार रहा है तो आप खुश हो जाए क्योंकि वहाँ एक्टिव है अच्छे से बढ़ रहा है दूसरा खाने के टेस्ट को लेकर जब भी आप कुछ स्पेसिफिक चीजे जैसे मीठा खाती है या फिर चटपटा मसालेदार कुछ खाती है तो पेट में शिशु की मुमेंट मैसुस होती है और ऐसी सेम रियक्शन या हलचल आप बार-बार मैसुस करती है जब वहाँ चीज आप खाती है तो हो सकता है आपके शिशु को मीठे खाने का स्वात पसंद आया हो और इसलिए आपका मन दीब बार-बार मीठा खाना या खट्टा खाने को करता है तीसरा शिशु मू करता है जब मा की आवाज सुनता है शिशु आप से शरीर और मन से जुड़ा होता है चौथे मेने के बाद शिशु की श्रवन शमता विकसित होने लगती है और इसलिए वहाँ मा की आवाज सुन कर भी किक मारता है जब मा अपने शिशु के साथ बात करत तो वहाँ मूवमेंट करता है और किक भी मारता है इस तरह से वहाँ मा को रिस्पॉंस करता है बात करने पर यदि शिशु किक करता है इट मिन्स वहाँ आपको सुन रहा है और आपको रिस्पॉंस कर रहा है आपके बात पर चौथा रोशनी को response करता है आपका शिशु लाथ मार के यदि आपके पेट पर रोशनी पड़ती है तो शिशु मूँ करता है और किक भी मारता है आठवे महने में शिशु की आखे open close करना यहाँ action शुरू रहती है और रोशनी को पहले इसे बहतर वहाँ देख सकता है आठवे महने में पाचवा शिशु को हिचकी आने पर शिशु को यदि हिचकी आने लगती है तो मा की पेट में किक जैसा मा महसुस कर सकती है जब आपको 30 सेकेंड से जादा समय तक पेट में धीमी धीमी प्रॉपर रीदम से किक महसुस हो रही है तो हो सकता है शिशू को हिच कियाई हो ऐसे अलग-अलग कारण हो सकते है शिशू के किक मारने के, मुवमेंट करने के और मा को कुछ विशेश संकेत देने के जब कभी यह मुवमेंट आप पहले से कम महसुस करती है तब आप चिंतित हो जाती है तो इसके लिए बिल्कुल भी चिंतित ना हो क्या परिस्तिती होती है जब शिशू की मुवमेंट कम होती है इसके लिए सेपरेट वीडियो मैंने डाला है उसे जरूर देख ले इसके साथ साथ आप बना सकती है आपके शिशु को सुन्दर, सुदरोड, तेजस्वी और सद्भुनों से परिपुर्ण, जी हाँ यहाँ अपॉर्चुनिटी आपके पास है, अभी आप प्रेगनन्ट है, अभी शिशु आपसे जुड़ा हुआ है, तो गर्ब संस्कार के द् लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है, वहाँ पे जाके डाउनलोड करें संजीवन गर्ब संस्कार एप और बनिए एक्स्ट्राओर्डिनरी मॉम ओफ एक्स्ट्राओर्डिनरी बेबी, तो हसते रहें, मुस्कुराते रहें, एंजोई करें प्रेगनन्सी का संजीवन गर्ब संसकार के साथ, धन्यवाद.